बिहार में बिजली बिल की बढ़ती दरों ने लोगों की कमर तोड़कर रख दी है। बिहार ग्रामीण इलाकों में बिजली पहुंचाने के मामले में भले ही आगे है, लेकिन यह भी सच है कि यहाँ बिजली का बिल भी काफी महंगा आता है। बिहार में पहले से ही बिजली की दरें महंगी है, लेकिन इसके बावजूद बिजली कंपनियां बिहार में बिजली बिल बढ़ाने की योजना बना रही है। अगर आप भी महंगे बिजली बिल से परेशान हैं तो यह खबर आपके लिए ही है। आपको बता दें कि बिहार में साल दर साल बिजली की खपत दर में बढ़ोतरी हो रही है। पिछले छह साल में बिहार में बिजली खपत का आंकड़ा दोगुना से भी अधिक हो गया है। राज्य में फिलहाल पैंसठ सौ मेगावाट बिजली आपूर्ति की मांग है, जबकि बिहार में बिजली पावर स्टेशन खुद 6000 मेगावाट बिजली आपूर्ति कर रही है। हालांकि राज्य सरकार कोशिश में है कि जल्द से जल्द इसकी आपूर्ति की जाए। बिजली चोरी राज्य की एक बड़ी समस्या है, जिस कारण से बिजली बिल के दरों में लगातार इजाफा हो रहा है। ऐसे में बिहार सरकार अपने एक बेहतरीन योजना के साथ राज्य में सौर ऊर्जा को बढ़ावा दे रही है। इसी योजना का लाभ उठाकर लोग बिजली बिल से राहत पा सकते हैं। आपको बता दें, अगर आप बिजली बिल से राहत पाना चाहते हैं तो आपके पास एक बेहतरीन मौका है। आप अपने घर के छत पर सौर ऊर्जा सिस्टम लगा सकते हैं। इससे आपको ना सिर्फ बिजली बिल के भुगतान से राहत मिलेगी, बल्कि यह सिस्टम जनरेट करने के बाद आप सरकार को बिजली बेच भी सकते हैं। बिहार की दक्षिण व उत्तर बिहार बिजली कंपनी अपने अपने क्षेत्र में 10-10 मेगावाट बिजली का लक्ष्य लेकर चल रही है, जिसकी आपूर्ति सौर ऊर्जा सिस्टम से करनी है। इस संबंध में अधिकारियों का कहना है कि लोग अपने घर की छतों पर लगाए गए सौर ऊर्जा सिस्टम से बिजली उत्पादन करेंगे। जितनी बिजली तैयार होती है वह प्रति यूनिट के हिसाब से उपभोक्ता के खुद के बिजली बिल से घटा दी जाएगी। वहीं अगर उपभोक्ता अपनी इस्तेमाल से अधिक यूनिट सौर ऊर्जा सिस्टम से तैयार करते हैं तो उस हिसाब से उतनी राशि उपभोक्ता के खाते में चली जाएगी। ऊर्जा सिस्टम लगाने वाली कंपनी एक तय समय तक पूरे सिस्टम का रखरखाव भी करेगी। इसके लिए उपभोक्ता को सौर ऊर्जा सिस्टम के लिए विनियामक आयोग से अनुमति लेने की आवश्यकता नहीं है। साथ ही नेट मीटरिंग के माध्यम से यह पूरा सिस्टम संचालित होगा। अपने छत पर सौर ऊर्जा सिस्टम लगाने वाले उपभोक्ताओं के घर एक मीटर लग जाएगा। उस मीटर में यह दर्ज होता रहेगा कि उनके सिस्टम के माध्यम से कितनी बिजली बनी है। हालांकि इस योजना का लाभ लेने के लिए आपको आवेदन करना होगा। नए आवेदन लिए जाने की प्रक्रिया फिर से शुरू की जाएगी। यह योजना जल जीवन हरियाली योजना के तहत संचालित की जा रही है। इसके तहत लगभग ढाई हजार सरकारी भवनों में सौर ऊर्जा सिस्टम को लगाया जा चुका है, जहां से 20-20 मेगावाट बिजली उत्पादन किया जा रहा है। वहीं अब निजी घरों के छतों पर सौर ऊर्जा सिस्टम स्थापित कर 10-10 मेगावाट बिजली का उत्पादन करना इस योजना का लक्ष्य है।